नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं Bihar InShots. Muzaffarpur में हुए बॉयलर ब्लास्ट को लेकर अभी तक जो अपडेट निकलकर सामने आई है कि उसमें लगभग सात मजदूरों की मौत हो चुकी है, जिसमें से पांच मजदूरों की पहचान की जा चुकी है और दो की पहचान करने के लिए प्रशासन अभी भी जुटा हुआ है। और वहीं आधा दर्जन से अधिक मजदूर एसकेएमसीएच में एडमिट है, जिनका इलाज चल रहा है। लेकिन इसमें एक बड़ी कार्रवाई करते हुए फैक्ट्री के मालिक समेत छह अन्य लोगों पर FIR दर्ज हो गया है। जी हाँ, इस फैक्ट्री के जो मालिक है, ये निजी फैक्ट्री है और इसके जो मालिक है उसके साथ ही छह अन्य लोगों पर भी FIR दर्ज हुई है और प्रशासन आगे की कार्रवाई करने की बात कह रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि वहां जो मजदूर हैं और उनका आरोप है कि इसमें जो फैक्ट्री के मालिक है उसकी गलती है। एक मजदूर ने ये जानकारी दी कि जिस दिन यह ब्लास्ट हुआ, यानी कि कल जब ये ब्लास्ट हुआ तो उस दिन उसका वीकेंड ऑफ था, यानी कि उस दिन वो फैक्ट्री में नहीं था। लेकिन जब ये घटना सुना, जब ये हादसा हुआ, तब वो उस फैक्ट्री के पास आया और उसके बाद उसने बताया कि जो बॉयलर ब्लास्ट लापरवाही की वजह से हुआ है, क्योंकि बहुत पहले से ही जब से फैक्ट्री में नाइट ड्यूटी शुरू हुई थी, नाइट में जब काम शुरू हुआ था, उसके बाद से ही यह शिकायत की जा रही थी कि बॉयलर की सफाई करनी होगी, बॉयलर सही से काम नहीं कर रहा, बॉयलर में गड़बड़ी है। लेकिन हजार बार शिकायत करने के बावजूद भी बॉयलर को ठीक नहीं करवाया गया, उसकी साफ सफाई नहीं की गई, उसका मेंटेनेंस नहीं हुआ, जिसके कारण ही ये बॉयलर विस्फोट हुआ है, जिसमें सात मजदूरों की मौत हो चुकी है और वहीं आधा दर्जन से अधिक लोग घायल है, जिनका इलाज अभी एसकेएमसीएच में चल रहा है। हालांकि जब ये पूरी खबर ऊपर तक पहुंची, जब पूरी खबर सामने आई, उसके बाद से मंत्री, नेता, हर कोई अपने अपने तरीके से प्रतिक्रिया दिए, मुआवजा राशि की भी ऐलान की गई। लेकिन सवाल ये उठता है कि जिनकी जान चली गई, क्या मुआवजा राशि से भरपाई हो पाएगी? आखिरकार जो इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ है muzaffarpur में, इसकी जिम्मेदारी किसकी थी कि बॉयलर को ठीक करवाया जाए? इसकी जिम्मेदारी किसकी थी कि बॉयलर को समय समय पर देख रेख किया जाए ताकि उसमें कोई गड़बड़ी ना हो? और अगर लगातार, जैसा कि मजदूर बता रहे हैं कि लगातार वो शिकायत कर रहे थे कि बॉयलर में कुछ गड़बड़ी है, बॉयलर की बॉयलर को ठीक करवाइए, उसके बावजूद भी जो वहाँ अपर लेवल के जो भी पदाधिकारी थे या जो भी अपर लेवल के स्टाफ थे या फिर जो उस फैक्ट्री के ऑनर है, उन्होंने इसे ठीक क्यों नहीं करवाया? आज एक लापरवाही की वजह से न जाने कितने मजदूरों का घर बर्बाद हो चुका है। हम सवाल तो कई उठते हैं और ये भी बताया जा रहा है कि जिन लोगों के खिलाफ जो FIR दर्ज की गई है उसमें आगे कार्रवाई भी की जाएगी। देखना बाकी है कि आगे क्या कुछ कार्रवाई होती है और इसमें, इस मामले में क्या कुछ छानबीन होती है और किसकी गलती निकलकर सामने आती है। आप देख रहे हैं Bihar InShots, हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।